uttarpradesh के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने रविवार को बीजेपी के कार्यकर्ताओं को अभी से 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों के लिए प्रेरित किया है। उन्होंने कहा कि अगले चुनाव की भावभूमि हमें अभी से तैयार करनी होगी। एक बार फिर से लोकसभा की 75 सीटें जीतने का लक्ष्य लेकर आगे बढ़ना है। सीएम yogi ने पिछली सरकारों पर निशाना साधते हुए कहा कि पिछली सरकारों ने अपने राजनीतिक स्वार्थों के चलते एक अविश्वास की स्थिति पैदा की थी। प्रदेश के लिए जो धारणाएं देश और दुनिया में बन चुकी थी, इन पांच सालों में भले ही तीन सालों ही में ही हम काम कर पाए, पर दो साल इस सदी की सबसे बड़ी महामारी कोरोना के प्रबंधन और उससे हर नागरिक को राहत मिल सके, इस दिशा में केंद्र और प्रदेश की सरकार ने मिलकर काम किया है।
प्रदेश ने जिस यात्रा को आगे बढ़ाया वो आप सबके सामने है। uttarpradesh के सामने जो पिछली सरकारों ने अपने राजनीतिक स्वार्थों के लिए एक अविश्वास की स्थिति पैदा की थी, प्रदेश के बारे में जो धारणाएँ देश और दुनिया में बन चुकी थी, इन पाँच वर्षों में भले ही तीन वर्ष ही हमें कार्य करने को मिले हों, दो वर्ष इस सदी की सबसे बड़ी महामारी कोरोना के प्रबंधन और उससे प्रत्येक नागरिक को राहत मिल सके, इस दिशा में जो प्रयास केंद्र और प्रदेश सरकार ने मिलकर के आगे बढ़ाए थे, इसमें ज्यादा समय हमारा प्रबंधन और इससे आम नागरिक को राहत मिल सके, इसमें ज्यादा समय हम लोगों को लगाना पड़ा। साथ-साथ मैं आप सबका आह्वान करूँगा, कार्य समिति के माध्यम से अब इस संकल्प को लेकर के चले, 2024 के चुनाव की भावभूमि अभी से हमें तैयार करनी होगी। अगर जनता जनार्दन ने हम सबको कोरोना कालखंड में किए गए परिश्रम, किए गए कार्य, सेवाई संगठन के इस लक्ष्य को प्रदान करने में हमें सफलता प्रदान की, तो साथ-साथ केंद्र और प्रदेश सरकार की उपलब्धियों को जन-जन तक पहुँचाने का परिणाम चुनाव में हमारे सामने आया है। लेकिन हमें अभी 2024 के लिए अपने आप को अभी से तैयारी करके आगे बढ़ना होगा और 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री modi जी के नेतृत्व में एक बार फिर से हमें साबित करना है, uttarpradesh 75 सीटों का लक्ष्य लेकर के अभी।